नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम इस वीडियो में मगध महाजनपद एवं मगध महाजन साम्राज्य का उत्कर्ष के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, मगध साम्राज्य के बारे में हमने पहले भी पढ़ा, महाजनपदों के बारे में पढ़ा, वेदों के बारे में पढ़ा, इतिहास किसे कहते हैं के बारे में पढ़ा। तो ये सब वीडियोज़ आपको पहले वाले वीडियोज़ में देखने को, सुनने को, पढ़ने को मिलेंगे। YouTube channel IndiaOldDays को आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि नए नए नोटिफिकेशन आपको मिलें और आप इतिहास से संबंधित नई नई जानकारी प्राप्त कर सकें। तो देखिएगा, पढ़ते हैं मगध महाजनपद। सोलह महाजनपदों में मगध सर्वाधिक शक्तिशाली महाजनपद था, ठीक है ना। मगध का सर्वप्रथम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है। अथर्ववेद के बारे में हमने डिटेल से पहले पढ़ा है, देखिएगा आप। मगध की राजधानी गिरिव्रज या राजगृह थी। यहाँ की दूसरी राजधानी पाटलिपुत्र थी। पाटलिपुत्र को उदयन ने स्थापित किया था। तो मगध की राजधानी गिरिव्रज या फिर राजगृह थी और दूसरी राजधानी पाटलिपुत्र थी। पाटलिपुत्र को उदयन नामक शासक ने स्थापित किया था। मगध में कई वंशों ने शासन किया, ठीक है ना, जैसे हर्यक वंश, शिशु हर्यक वंश, नागवंश, नंद वंश, ठीक है ना। तो देखिएगा, सबसे पहले पढ़ते हैं हर्यक वंश। तो हर्यक वंश के कई राजाओं ने शासन किया था। सबसे पहले है बिम्बिसार। बिम्बिसार का समय ये पाँच सौ चौवालीस से चार सौ बानवे ईसा पूर्व था। पुराणों के अनुसार मगध का प्रथम शासक शिशुनाग था, लेकिन इतिहास में बिम्बिसार को ही मगध का प्रथम शासक माना गया है। पुराण पुराण तो बताते हैं कि भाई मगध का जो प्रथम शासक है वह शिशुनाग था, लेकिन इतिहास है ये बताता है कि बिम्बिसार है ये मगध का प्रथम शासक था। बिम्बिसार ने वैवाहिक संबंधों के माध्यम से राजनैतिक शक्ति के विस्तार की योजना बनाई थी, ठीक है। बिम्बिसार के गांधार के शासक पुष्कासनीन, अवंती के शासक चंड प्रद्यो चंडप्रद्योत से राजनैतिक संबंध थे। बिम्बिसार ने मगध साम्राज्य के विस्तार की शुरुआत की। उसने सर्वप्रथम ब्रह्मदत्त को पराजित करके अंग को मगध में मिलाया था। बिम्बिसार ने श्रेणिक क्षेत्रीय बिम्बिसार की उपाधि प्राप्त की। तो बिम्बिसार की उपाधियां कौन सी हैं? श्रेणिक क्षेत्रीय बिम्बिसार। बिम्बिसार ने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया, बुद्ध को बेलूवन विहार दान में दिया। तो महात्मा बुद्ध को बेलूवन विहार दान में कौन से शासक ने दिया? बिम्बिसार ने। बिम्बिसार कौन से धर्म को संरक्षण, बिम्बिसार ने कौन से धर्म को संरक्षण दिया? बौद्ध धर्म को।
जैन धर्म भी बिम्बिसार को जैन धर्म का संरक्षक मानते हैं। 422 ईसा पूर्व में उसके ही पुत्र, बिम्बिसार के ही पुत्र अजातशत्रु ने बिम्बिसार की हत्या की, लेकिन जैन ग्रंथ है वो अजातशत्रु को पितृहंता का दोषी नहीं मानते हैं। ठीक है, अब देखिएगा अगला शासक आता है, हर्यक वंश का अगला शासक है अजातशत्रु, जिसने चार सौ बानवे से लेके 460 ईसा पूर्व तक शासन किया था। अजातशत्रु ने साम्राज्य विस्तार की नीति बनाए रखी। इसने वजी संघ को सुनीद वस्कार मंत्रियों की सहायता से जीता। इसने कोसल शासक प्रसेनजित पर आक्रमण कर उसकी पुत्री वजीरा से विवाह किया एवं काशी को पुनः प्राप्त किया। आगे चलकर अजातशत्रु ने प्रसेनजित को हराकर उसके बाद के सभी शासकों को हराकर संपूर्ण कौशल को जीत लिया। अजातशत्रु ने कुणिक की उपाधि धारण की। तो अजातशत्रु ने कौन सी उपाधि धारण करी? कुणिक की। वजी संघ के विरुद्ध महाशिला कंटक रथ मुसल जैसे युद्धास्त्रों का उपयोग किया। यह शासक धार्मिक रूप से उदार शासक अर्थात बौद्ध तथा जैन दोनों ही इसे अपना संरक्षक मानते हैं, लेकिन ज्यादा शासक से बौद्ध धर्म से संबंधित है। तो यह धार्मिक रूप से एक उदार शासक था। कौन? अजातशत्रु। अजातशत्रु के समय प्रथम बौद्ध संगीति राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में हुई थी। तो बौद्ध संगीतियों के बारे में भी हमने पहले वाले वीडियोज में पढ़ा है। भरहुत स्तूप की वेदिका पर अजातशत्रु को बुद्ध की वंदना करते हुए दिखाया गया है। ठीक है, राजगृह में अजातशत्रु ने महात्मा बुद्ध के अवशेषों पर स्तूप बनवाया था। ये क्वेश्चन भी NET के एग्जाम में आया हुआ है कि भाई राजगृह में महात्मा बुद्ध के अवशेषों पर स्तूप बनवाने वाला कौन सा शासक है? वो हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु। अगला शासक आता है उदयन। इसने पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र का दूसरा नाम कुसुमपुर भी था, तो इसने पाटलिपुत्र की स्थापना की और इसे राजधानी बनाया। तो पाटलिपुत्र को राजधानी किसने बनाया था? उदयन ने। उदयन जैन धर्मावलंबी था। अब देखिएगा हर्यक वंश का अंतिम शासक आता है नागदशक। तो जनता द्वारा इसको हटाया गया और वाराणसी के मगध गवर्नर शिशुपाल को नया शासक बनाया गया तथा शिशुपाल ने नागवंश की स्थापना की। ठीक है, तो अब हर्यक वंश के बाद आता है नागवंश। नागवंश की स्थापना किसने की थी? शिशुपाल ने। शिशुपाल कौन था? मगध का गवर्नर था। नाग नागवंश, तो नागवंश के कई राजाओं ने मगध महाजनपद पर शासन किया था। देखिएगा सबसे पहला शासक आता है शिशुनाग। शिशुनाग ने अवंती को जीता था, वैशाली को मगध की दूसरी राजधानी बनाया था। ठीक है, कालाशोक, नागवंश का अगला शासक आता है कालाशोक। कालाशोक को पुराणों में काकवर्ण कहा गया है। कालाशोक के समय में दूसरी बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। बौद्ध संगीतियां हमने पहले पढ़ी हुई है, वहां पे देखिएगा आप डिटेल से। नंद वंश, तो अगला वंश आता है नंद वंश। महापद्म नंद, जिसका दूसरा नाम उग्रसेन भी था, तो महापद्म नंद ने नंदवंश की स्थापना की थी। महापद्म नंद महानंदिन तथा शूद्र महिला से उत्पन्न माना जाता है तथा नंदवंश स्थापित हुआ। इसने सर्वक्षत्रांतक की उपाधि धारण की। तो सर्वक्षत्रांतक की उपाधि, सर्वक्षत्रांतक की उपाधि किसने धारण की? महापद्म नंद ने। महापद्म नंद दूसरा परशुराम भी कहलाता है। महापद्म नंद शूद्र वर्ण का था। इसके समय में मगध का साम्राज्य पश्चिम में पंजाब तक फैला हुआ था। इसने कलिंग पर आक्रमण किया तथा जैन तीर्थंकर शीतलनाथ की मूर्ति पाटलिपुत्र लाया। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछते हैं कि जैन तीर्थंकर शीतलनाथ की मूर्ति पाटलिपुत्र लाने वाला शासक कौन सा था? वह था नंदवंश का शासक महापद्म नंद। कलिंग में नहर का निर्माण करवाया था। खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख से पता चलता है इस बात का। और महापद्म नंद के आठ पुत्र थे। इसका आठवां पुत्र घनानंद था। यूनानी इतिहासकारों ने घनानंद को अग्रमीज या फिर जेंद्रमीज कहा है। इसी के समय भारत पर अलेक्जेंडर का आक्रमण हुआ। तो महापद्मनंद के समय भारत पर अलेक्जेंडर का आक्रमण होता है। अलेक्जेंडर मकदूनिया का शासक था। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने मगध साम्राज्य के राजाओं के बारे में पढ़ा, जानकारी प्राप्त की और ये जितनी भी जानकारी प्राप्त की है ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।